Hey guys welcome to new video I hope you guys are doing well और Cargo pants का बहुत ज़्यादा डिमांड आ रहा था तो आज के इस वीडियो में मैं अनबॉक्स करने वाला हूँ three cargo pants so let's get started ये रहा पहला Cargo pant ये एक ब्लैक कलर का Cargo pant है और ब्रांड का नाम है एफ़ सी यू के इसके कमर पे आप देखोगे तो यहाँ पे आपको इलास्टिक पैटर्न देखने को मिल जाते हैं, जो according to your body adjust हो जाएँगे। यहाँ पे आपको बटन क्लजर देखने को मिल जाएँगे और उसी के जस्ट नीचे आप यहाँ पे देखोगे तो आपको जिप देखने को मिल जाती है। जिप की क्वालिटी की बात करूँ तो भाई एक बहुत ही अच्छी क्वालिटी की जिप आपको यहाँ पे मिल जाएगी वाई के के की। और यहाँ पे ना आप कमर पे नाड़े भी देखने को मिल जाते हैं इनर साइड। यहाँ पे हमें ना बेल्ट लूप्स देखने को नहीं मिलते हैं क्योंकि नाड़े दे रखे हैं तो इस वजह से बेल्ट लूप्स उन्होंने नहीं दिया है। और आप कमर के अंदर देखोगे तो यहाँ पे आपको एफ़ सी यू के का एक ब्रांडिंग देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ फ्रंट में देखने पे हमें यहाँ पे दो साइड पॉकेट देखने को मिल जाता है। डेप्थ की बात करो तो डेप्थ काफ़ी अच्छा है भाई, एक स्टैंडर्ड साइज़ का डेप्थ आपको मिल जाएगा। हाथ प्रॉपर अंदर जा रहे हैं और अच्छा डेप्थ दे रखा है। नीचे आने पे हमें यहाँ पे दो बॉक्सेस सबके फ्लैप पॉकेट देखने को मिल जाते हैं। और आप इस पॉकेट में देखोगे तो यहाँ पे आपको एफ़ सी यू के का ब्रांडिंग देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत अच्छे से करी गई है और देखने में काफ़ी ज़बरदस्त लग रहा है। साथ ही साथ मैं अगर इसकी डेप्थ की बात करूँ तो इसमें आपको एक अच्छा डेप्थ भी देखने को मिल जाता है और आपके सामान वगैरह भाई अंदर आराम से आ जाएँगे। और ये देखो यहाँ पे जो हल्का सा इन्होंने कट लगाया हुआ है ना, यहाँ पे अंदर से कपड़ा है जो कि इस तरह से फोल्ड हो जाता है, सो that आपको ना ये स्पेस ज़्यादा मिलेगा। आप जब सामान इसमें रखोगे तो आपका पॉकेट इस तरह से बढ़ता जाएगा। और आपको इस तरह का यहाँ पे क्लजर देखने को मिल जाता है। हमें यहाँ पे दो इस तरह के साइड स्टिचिंग देखने को मिलती है और यहाँ पे एक ऐसा स्टिचिंग देखने को मिलता है जो इस Cargo pant को ना और भी ज़्यादा अच्छा बनाता है और ये देखने में काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश लगता है। इस पेंट के लेग ओपनिंग की बात करूँ ना, इसमें हमें एक स्टैंडर्ड साइज का लेग ओपनिंग मिलता है और आप जैसा कि देख पा रहे हो इसमें आपको यहाँ पे ना इस तरह का मिलता है। इसको आप खींच के अपने लेग ओपनिंग को ना छोटा बड़ा अकॉर्डिंग टू your need आप इसको एडजस्ट भी कर सकते हो, जो कि एक बहुत ही अच्छा चीज़ है और देखने में काफ़ी ज़बरदस्त लग रहा है। बैक से देखने पे यहाँ हमें तो बैक पॉकेट देखने को मिल जाता है। डेप्थ की बात करो, डेप्थ काफ़ी अच्छा है, हाथ आराम से अंदर जा रहे हैं और वॉलेट वगैरह आराम से आ जाएंगे। इसे बड़ा ही सिंपल रखा गया है जो देखने में काफ़ी ज़बरदस्त लग रहा है। फैब्रिक की बात करूँ ना, ये कपड़ा छूने में सॉफ्ट है और ये काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम वाला फील दे रहा है। और साथ ही साथ अगर आप इसकी स्टिचिंग डिटेलिंग देखोगे ना, आपको कहीं से भी सूता निकलता हुआ ऐसा कुछ नहीं दिखाई देता है। काफ़ी ज़्यादा इसको प्रीमियम रखा गया है। फैब्रिक की बात करूँ तो कॉटन है और इसमें आपको मेटल कंपोजिशन मिलता है 97% कॉटन और 3% स्पेंडेक्स, जो इसको ना इस तरह से स्ट्रेचुअल बनाता है। और आपको इस Cargo pant में एक और फीचर मिलता है रिंकल फ्री। आप इसको ना इस तरह से कुछ भी कर दो भाई, ये रिंकल फ्री है, आपको इसमें ना रिंकल देखने को नहीं मिलेंगे। प्राइस की बात करें तो इसमें आपको एक टैग लगा हुआ मिल जाता है। इस टैग में इसकी प्राइस लिखी है चार हज़ार दो सौ निन्यानवे रुपये, लेकिन मैंने पेंट लिया है सिर्फ और सिर्फ one thousand nine hundred ninety nine rupees में, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन. और ये पेंट हम मेरे तरफ से भाई हाईली रिकमेंडेड है, जो भी लेना चाहते हैं ले सकते हैं। पहनने के बाद देखें कुछ ऐसा दिखता है, पहनने में काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है और इसकी साइज भी मुझे प्रॉपर फिट आ रही है। साथ ही साथ ये ना काफ़ी ज़्यादा हल्का लग रहा है पहनने में और देखने में भी काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहा है। इसके पॉकेट के स्टाइलिंग वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त लग रहे हैं देखने में।
और आप इसको ना फेवरेट शर्ट टी शर्ट और नीचे स्नीकर के साथ पेयर कर सकते हो, देखने में काफ़ी अच्छा लगेगा। ये रहा दूसरा Cargo pant, चलो इसे खोलते हैं। ये एक नेवी ब्लू कलर का Cargo pant है जो कि Flying Machine की ओर से आता है। इस Cargo pant को आप फ्रंट से देखोगे तो यहाँ पे आपको ना बटन क्लजर देखने को मिल जाता है और बटन में भी आपको Flying Machine की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। नीचे आपको जिप मिल जाता है। जिप यहाँ पे एक बहुत ही अच्छी क्वालिटी की जिप दे रखा है इन्होंने, वाईकेके की जिप देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको बेल्ट लूप्स देखने को मिल जाता है और यहाँ पे आपको दो साइड पॉकेट देखने को मिल जाता है, जिसकी डेप्थ की बात करो तो डेप्थ काफ़ी अच्छा है और हाथ काफ़ी अंदर तक जा रहा है। और अंदर में जो कपड़ा यूज करा गया है ना, ये भी काफ़ी अच्छा कपड़ा यूज करा गया है, जल्दी से ये फटेगा नहीं और ये आपके साथ लंबा चलेगा। हमें यहाँ दो साइड में बड़े बड़े फ्लैप पॉकेट देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको इस तरह से टिक टॉक बटन क्लजर देखने को मिल जाता है, जो ऐसे लगाओ तो लग जाता है और ऐसे खींच लो तो भाई ऐसे खुल जाता है। और आपको यहाँ पे ना एक बड़ा साइज का पॉकेट देखने को मिल जाता है और आप इसमें ना बहुत ज़्यादा सामान वगैरह रख सकते हो अपना। और ये देखने में भी काफ़ी ज़्यादा बल्कि एंड अच्छा लग रहा है। नीचे जाने पे हमें यहाँ पे लेग ओपनिंग देखने को मिल जाता है और जिसका साइज काफ़ी ज़्यादा स्टैंडर्ड रखा गया है ताकि आपके पैर आराम से अंदर बाहर हो जाएँ। साइड वाले फ्लैप पॉकेट के ऊपर ना आपको एक छोटा सा पैच लगा हुआ मिल जाता है, इसमें लिखा हुआ है प्रीमियम क्राफ्टेड खाकीज और भाई इसे बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम रखा गया है। और आपको यहाँ पे ना Flying Machine का छोटा सा लोगो देखने को मिल जाता है। इसके कमर पे देखने पे यहाँ पे हमें Flying Machine का ब्रांडिंग देखने को मिल जाता है और मैंने थर्टी साइज ऑर्डर करा है, आप अपने हिसाब से ऑर्डर कर लेना। इस Cargo pant को बैक से देखने पे हमें यहाँ पे दो पॉकेट देखने को मिल जाते हैं जो कि अंदर की साइड है। और इसकी डेप्थ की बात करूँ तो डेप्थ भी काफ़ी अच्छा है और अंदर में जो फैब्रिक यूज करा गया है वो भी एक अच्छी फैब्रिक यूज करा गया है। पॉकेट के ठीक ऊपर यहाँ पे आपको एक Flying Machine का ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगा। फैब्रिक की बात करूँ तो कॉटन है और ये छूने में ना काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम एंड सॉफ्ट फील हो रहा है और ये वाकई में एक काफ़ी अच्छा कपड़ा है। साथ ही साथ अब इस कपड़े को ना इस तरह से नज़दीक से देखोगे ना आपको यहाँ पे एक हल्का सा टेक्सचर वाला फील आने वाला है। स्टिचिंग डिटेलिंग की बात करना, इसमें हमें एक अच्छी क्वालिटी की स्टिचिंग डिटेलिंग देखने को मिल जाती है और यहाँ पे ना हमें इस तरह के कोई भी सूते वगैरह इधर उधर से बाहर निकलता हुआ नहीं दिखता है। टैग में इसकी प्राइस लिखी है दो हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये, लेकिन मैंने एक Cargo pant लिया है सिर्फ एक हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये में। लिंक इन द डिस्क्रिप्शन. और ये पेंट मेरे तरफ से हाईली रिकमेंडेड है, जो भी इस बजट में भाई इस तरह के Cargo pant लेना चाहते हैं वो जाके ले सकते हैं। मटेरियल कंपोजिशन की बात करें तो इसमें हमें नाइन्टी नाइन परसेंट कॉटन और वन परसेंट इलेस्टन देखने को मिलता है, जो कि इसको इस तरह से ना स्ट्रेचेबल बनाता है और ये पहनने के बाद ना काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल लगेगा। पहनने के बाद देखिए पेंट देखने में कुछ ऐसा दिखता है, पहनने में काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है और ये देखने में भी काफ़ी ज़्यादा कूल एंड एस्थेटिक लग रहा है। और साथ ही साथ इसकी फिटिंग वगैरह भी मुझे प्रॉपर आ रही है। ये मिड राइज है तो इसका लेंथ भी मुझे प्रॉपर फिट आ रहा है और इसके पॉकेट्स की स्टाइल वगैरह देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। ये रहा तीसरे नंबर का Cargo pant. ये एक ब्लैक कलर का Cargo pant है और ब्रांड का नाम है रोडस्टर। इस पेंट को फ्रंट से देखने पे हमें यहाँ पे बटन का देखने को मिलते हैं। बटन में आपको रोडस्टर का ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ एक बड़ा सा बटन आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। नीचे आपको वाईकेके की जिप देखने को मिल जाएगी। जिप की क्वालिटी की बात करूँ तो काफ़ी अच्छा है और इजीली अप डाउन हो जा रहा है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको ना इस तरह का बेल्ट लूप्स देखने को मिल जाएंगे, और आप यहाँ कमर पे देखोगे तो द रोडस्टर लाइफ को की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। साइड में आपको दो पॉकेट देखने को मिल जाता है। पॉकेट की डेप्थ की बात करो तो डेप्थ काफ़ी अच्छा है और अंदर जो फैब्रिक यूज करा गया है ना, वाकई में एक अच्छी फैब्रिक यूज करा गया है और ये फटने वाला नहीं है। उसी के नीचे आप यहाँ पे देखोगे ना, यहाँ पे आपको दो साइड फ्लैप पॉकेट देखने को मिल जाते हैं। इसमें आपको यहाँ पे टिकटॉक बटन देखने को मिल जाएगा और इसकी डेप्थ की बात करो तो डेप्थ भी काफ़ी अच्छा है, हाथ काफ़ी अंदर तक जा रहा है और इसमें आपके काफ़ी ज़्यादा सामान भी आ जाएंगे। हमें यहाँ पे लेग ओपनिंग देखने को मिलता है और इसका लेग ओपनिंग ना एज कंपेयर टू अदर्स थोड़ा सा नेरो है, लेकिन अच्छा है। पीछे में तो बैक पॉकेट देखने को मिल जाता है, डेप्थ वगैरह इसकी काफ़ी अच्छा है, वॉलेट वगैरह आराम से आ जाएंगे। साथ ही साथ कमर पे यहाँ पे ना द रोडस्टर लाइफ को की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है और हमें इसमें कुछ भी देखने को नहीं मिलता है। इसको पीछे से बड़ा ही सिंपल रखा गया है। एक टैग लगा हुआ मिल जाता है, इसमें इसकी प्राइस लिखी है दो हज़ार आठ सौ निन्यानवे रुपये, लेकिन मैंने एक कार्गो पेंट लिया है सिर्फ एक हज़ार चार सौ पच्चीस रुपये में। Link in the description. Fabric की बात करें तो हंड्रेड परसेंट कॉटन है और ये कपड़ा छूने में ना काफ़ी ज़्यादा soft, smooth and premium feel हो रहा है और ये वाकई में एक अच्छा कपड़ा यूज करा गया है। चलो अब बात करते हैं इस कपड़े से कलर जाएगा कि नहीं जाएगा। तो मैंने फीडबैक वगैरह पढ़ी है, ज़्यादातर लोगों की फीडबैक जो है पॉजिटिव है और कुछ लोगों ने लिखा है भाई, तीन चार लोगों ने कि इसमें कलर जा रहा है। तो आप ये चीज़ अपने हिसाब से देख लेना। पहनने के बाद देखें कार्गो पेंट देखने में कुछ ऐसा लगता है, पहनने में काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है और देखने में काफ़ी ज़्यादा कूल एंड एस्थेटिक लग रहा है। और मैंने ना इस पेंट के थर्टी साइज ऑर्डर करा था, जो कि मेरे पे ना थोड़ा सा ज़्यादा ही फिटिंग आ रहा है। तो अगर आप अपने लिए ऑर्डर करोगे ना तो थोड़ा एक साइज बड़ा ऑर्डर कर लेना। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और नीचे हमें Telegram और Instagram में भी फॉलो कर लें। और हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बी यूनिक एंड स्टे फैशनेबल।